हेलो, नमस्ते, how are you all today? Art passion के mehendi class में आप सबका स्वागत है और आज हमारा आठवां मेहंदी का क्लास है और आज के mehendi class में हम सीखने जा रहे हैं peacock. peacock का टॉपिक है, इसलिए थोड़ा लंबा हो सकता है ये वीडियो, तो मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करूंगी कि मेरे साथ बने रहिए अगर आपको ये peacock सीखना है। अगर मेरे आप नए व्यूअर्स हैं और आप फ्री में घर बैठे अपने टाइम से अपने सुकून से अगर मेहंदी सीखना चाहते हो तो हमारा क्लास का mehendi class का जो playlist है उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, तो जाइए और आप हमारे सारे पिछले वीडियो देखिए जहाँ पे मैंने बहुत ही डिटेल में मेहंदी के सारे टॉपिक Basic से लेके बहुत डिटेल में सिखाए हैं, तो आपको mehendi class में जाने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो हमारा जो आज का जो क्लास है और उसका जो मटेरियल है, मैंने वहाँ पे हर तरह के peacock आपके लिए बनाए हैं। अगर आप हमारा ये मटेरियल ख़रीदना चाहते हो तो आपको मालूम है आपको क्या करना है। आप मेरी website से या तो फिर मेरे सप्लायर से इसको ख़रीद सकते हो। कॉन्टैक्ट डिटेल और website वगैरह की डिटेल आपको स्क्रीन पे भी दिखेगी, आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगी और आपको कमेंट सेक्शन में भी मिल जाएगी। तो चलिए हम सीधे टॉपिक पे आते हैं, peacock. सबसे पहले अगर हम peacock की बात करते हैं तो बहुत सारे रिलीजन में फिगर ड्राइंग वर्जित होता है, जैसे हम आगे भी बहुत बार इसके बारे में बात कर चुके हैं। तो अगर आपको यही प्रॉब्लम हो रही है तो आप क्या कर सकते हो कि peacock की आंखें और उसकी बीक, उसकी जो चोंच होती है वो मत बनाइए और बाकी का पूरा शेप आप अपनी design में ले सकते हो। ठीक है, हम सबसे पहले बहुत ही Basic वाला जो सिंपल peacock है, जिसकी कोई बॉडी नहीं है, सिर्फ उसके peacock हेड से बनता है, वो ड्रॉ करना मैं आपको सिखाऊंगी और वो बहुत ही सिंपल है। जब मैंने आप लोगों को स्वर्ल सिखाया था तो उस वक्त मैंने आप लोगों को कहा था कि ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट एक एलिमेंट है और इसकी जम के प्रैक्टिस कीजिएगा। ये स्वर्ल जब मैंने आप लोगों को सिखाया था, मैंने प्रैक्टिस करने को बोला था आपको। अब ये स्वर्ल हमें peacock में किस तरह से हेल्प में आएगा वो भी मैं आपको दिखा देती हूँ। थोड़ा सा हम इसको बड़ा बनाएंगे क्योंकि हम अच्छे से देख पाए। अगर हम स्वर्ल को इस तरह से बनाते हैं और फिर उसके साथ एक दूसरी लाइन कनेक्ट करके ये कर्व देते हैं तो ये क्या हो गया, ये हो गया हमारा peacock. बहुत ही सिंपल है, मैंने आप लोगों को पहले ही बताया था कि ये भी एक peacock का शेप होता है, इसके भी वेरिएशन है। शांति रखिए, बने रहिए, मैं सब कुछ आप लोगों को सिखाऊंगी। एक बार और मैं रिपीट कर देती हूँ। अब मैं इस डायरेक्शन में ड्रॉ करूँगी। देखिए, फिर आप यहाँ से ये लाइन को इस तरह से बनाएंगे। अब यहाँ पे ये खुला है, जब भी हम कॉर्नर पे करते हैं तो हम इसको इस तरह से बंद कर सकते हैं। दूसरा एक, उसको थोड़ा सा ज़्यादा हमें झुका हुआ चाहिए तो इस स्वर को हम और अंदर ले जाएंगे। अब देखिए दोनों के हेड में क्या फ़र्क है, हमने सिर्फ इस लाइन को और ज़्यादा अंदर तक लिया है। फिर हम इस लाइन के समांतर दूसरी लाइन थोड़ी इस तरह से बनाते जाएंगे और हम इसको इस तरह से भी बंद कर सकते हैं। मैं अभी थोड़े से छोटे साइज़ में ड्रॉ कर रही हूँ ताकि मुझे सिर्फ आपको टेक्निक यहाँ पे बतानी है। मैं बड़े-बड़े बनाना शुरू कर दूँगी तो बहुत सारे पेजेस हम वेस्ट कर देंगे। तो ये दूसरा एक क्लोजिंग इसका हुआ। तो आप इस तरह से स्ट्रेट लाइन से बंद कर सकते हो, आप इसको इस तरह से पेसली का शेप दे के बंद कर सकते हो, आप स्ट्रेट उसका हेड ले सकते हो, आप उस हेड को ज़्यादा इस तरह से घुमा सकते हो। हम एक उल्टी दिशा में भी ड्रॉ कर देते हैं, यहाँ पे जगह है तो हम इसका इस्तेमाल कर देंगे। और एक बात ध्यान रखिए, ये जो मैं उसका हेड बना रही हूँ वो आप देखिए पूरा ऐसा राउंड शेप नहीं है। यहाँ पे मैंने राउंड बनाया है, लेकिन आप अगर गौर से देखोगे मेरी हर एक डिज़ाइन को जहाँ पे मैं peacock बनाती हूँ, मैं कभी भी इस चेहरे को, उसके सिर को राउंड नहीं बनाती, मैं इतना थोड़ा सा ओवल जितना शेप रखती हूँ। और अगर आप बहुत गौर से देखोगे तो ये जो शेप है वो एक्चुअली लीफ का शेप है। ये एक टेक्निक है peacock को खूबसूरत बनाने की। कई बार हम दूसरे आर्टिस्ट का peacock देखते हैं, बहुत गौर गौर करने की कोशिश करते हैं कि क्या नहीं है, हमारी डिज़ाइन में क्या मिसिंग है। तो कई बार छोटी-छोटी बातें इस तरह से चूक जाती है। तो ये जो उसका सिर है वो हमने थोड़ा सा लीफ शेप बनाया है। तो मैंने जब लीफ शेप भी आप लोगों को सिखाया था, मैंने कहा था ये बहुत ही इम्पोर्टेंट शेप है जो बहुत सी जगहों पे इस्तेमाल होगा। और अब तक आपने देखा ही होगा कि वो जैसे हमारे मोटिफ में इस्तेमाल होता है उसी तरह लोटस में भी इस्तेमाल होता है, फिर पेसली में भी इस्तेमाल होता है, और अब आपने देखा कि वो peacock में भी हम इस्तेमाल कर रहे हैं। और फिर यहाँ से अंदर से हम लाइन लेके ये हो गया हमारा सिंपल peacock. अब ये इस तरह का peacock कहाँ पे आप इस्तेमाल कर सकते हो, पहले पूरी जानकारी इसकी लेंगे फिर हम आगे बढ़ेंगे। ये peacock हम इस्तेमाल कर सकते हैं हमारे हाथ की जो डिज़ाइन है, जी हाँ, ये जो मैंने डिज़ाइन की वीडियो बनाई थी, अभी थोड़ी फेंट हो रही है, मेरा फेंट हो रहा है मेरा कलर। तो ये peacock हम कहाँ पे इस्तेमाल कर सकते हैं, तो हम कॉर्नर्स की डिज़ाइन जब बनाते हैं, इस तरह से हम कॉर्नर्स बनाते हैं हाथों में। शायद मेरी मेहंदी में आपको लाइन ना दिखे, लेकिन इस तरह से हम कॉर्नर बनाते हैं। तो ऐसे कॉर्नर पर हम peacock इस तरह का बना सकते हैं। कहीं पे भी वो कॉर्नर हो सकता है, इस दिशा में, इस दिशा में, यहाँ पे, यहाँ पे, कहीं पे भी आपको कॉर्नर बनाना हो और थोड़ा सा उसमें वेरिएशन लाना हो peacock के ज़रिए, उसको थोड़ा एडवांस आप कर सकते हो। फिर आप यहाँ पे भी इस तरह से कॉर्नर की डिज़ाइन बना सकते हो, यहाँ इस साइड पे आप चाहो तो यहाँ पे भी इस तरह से ऐसे भी बना सकते हो, इस तरह का। यहाँ पे दिखाती हूँ तो शायद क्लियरली दिखेगा। तो आप इस तरह से भी यहाँ पे भी बना सकते हो। आप डिज़ाइन की बिगिनिंग में भी आप इस तरह का peacock बना सकते हो, जैसे कि आपने इस तरह से यहाँ पे बनाया और फिर यहाँ पे पूरा एक फ्लावर क्लस्टर दे दिया, तो ये भी आप कर सकते हो। और अगर आपको आइडियाज़ चाहिए डिज़ाइन में, तो जैसे मैंने कहा, आप मेरी ब्राइडल सीरीज़ की जो वीडियोस हैं जहाँ पे मैंने बहुत इंट्रिकेट डिज़ाइंस बनाई हैं, प्लीज़ आप जाके उसको वॉच कीजिए इंस्पिरेशन के लिए, क्योंकि वहाँ पे आपको किस तरह से एलिमेंट्स के इस्तेमाल करने हैं वो दिखने को मिल जाएगा और फिर वहाँ से आप प्रैक्टिस कर सकते हो।
तो आप इस तरह से, इस तरह से नीचे हेड, ऊपर हेड, या तो फिर स्लांट जैसे मैंने कहा वैसे, या तो ऐसा ऐसे सीधा भी आप ड्रॉ कर सकते हो। और आपने हमेशा मुझे देखा है कि जब भी मैं अपना peacock ड्रॉ करती हूँ, मैं पहले रेफरेंस लाइन से ड्रॉ करती हूँ, फिर उसके ऊपर मैं सॉलिड लाइन देती हूँ। तो परफेक्शन लाने के लिए आप वो टेक्निक यहाँ पे इस्तेमाल कर सकते हो। चलिए, ये हो गया हमारा Basic peacock. फिर उसको जैसे हम पूरे कॉर्नर्स को डेकोरेट करते हैं उसी तरह आप डेकोरेट कर सकते हैं। मैं ज़्यादा उसको एक्सप्लेन नहीं करूँगी क्योंकि मैंने कॉर्नर्स के ऊपर भी एक वीडियो बनाया है कि किस तरह से आप कॉर्नर को डेकोरेट कर सकते हैं। उसको फोर लाइन वेरिएशन दे दीजिए। लाइन वेरिएशन बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, याद रखिए। एक बार आपने peacock बनाया, उसके अंदर आपने पूरा डिज़ाइन भर दिया बारीक, फिर आप उसको मोटी लाइन से शेप दे दीजिए ताकि वो उठ के आएगा। तो ये सारी छोटी-छोटी जो टेक्निक हम हर जगह पे मेहंदी में इस्तेमाल करते हैं वो यहीं पे भी लगेगी। ये जो लाइन वेरिएशन की टेक्निक है, फिर शेप को गाढ़ा करने की टेक्निक है, वो मेहंदी की डिज़ाइन में हर जगह पे लगेगी। ये एक बोन ये एक बोनस टिप मैं आपको दे रही हूँ। चलिए अब हम एडवांस peacock की ओर आगे बढ़ते हैं। वापस आएगा हमारा लीफ का शेप। अब हमारा लीफ बनेगा हमारा जो peacock है उसकी बॉडी। जी हाँ, इसीलिए मैं बार-बार कहती रहती हूँ लीफ का शेप बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, प्रैक्टिस करते रहिए। अब जिस तरह से हमने ये सिंपल peacock ड्रॉ किए हैं, कुछ वही टेक्निक से हम उसका हेड यहाँ पे बनाएंगे। अगर आपको झुका हुआ सर चाहिए तो लाइन को थोड़ा सा अंदर ले जाइए। अब क्या होगा, उसकी बॉडी यहाँ पे हम गुजराती लोग जो होते हैं ना, उसका एक अल्फ़ाबेट है ट, तो वो ट उल्टा एस, क्योंकि हम इस तरह से ड्रॉ कर रहे हैं तो ये वो एक बनेगा जिसको हम पीछे तक ले जा सकते हैं। अब इसके ऊपर कोई रूल नहीं है, आप चाहो तो यहाँ पे भी उसको समाप्त कर सकते हो। मैं ज़्यादातर इस तरह से पीछे ले जाती हूँ। फिर मुझे अगर यहाँ पे डेकोरेट करना है उसके फेदर, तो आप बहुत सारे डिफरेंट वेज उसके फेदर डेकोरेट कर सकते हो। ये सारी आइडियाज़ मैंने अपने वर्कशीट के ज़रिए आप लोगों से शेयर किए हैं कि किस तरह से कितने अलग-अलग वेरिएशन से आप peacock को डेकोरेट करते हो, हर बार वो नया एक डिज़ाइन बनता है।
अब इसमें ध्यान से आपने देखा, मैंने पहले उसकी बॉडी बनाई, यहाँ पे मैंने बॉडी उसकी स्ट्रेट बनाई है। हमारी जो बॉडी है वो स्ट्रेट है, ऐसे है, ओके। फिर मैंने बहुत ही सिंपल, जो हमारा सिंपल peacock का प्रोसेस है वही उसका बॉडी ड्रॉ करने के लिए, उसका हेड ड्रॉ करने के लिए फॉलो की। अब ये जो बॉडी है वो आप कोई भी एंगल में बना सकते हो। यहाँ पे हमने ये एंगल लिया है, यहाँ पे हमने ये एंगल लिया है। आप चाहो तो उसका एंगल आप कोई भी दिशा में दे सकते हो, लेकिन फिर ये सेम सेम हो जाएगा, पूरा सेम, सिर्फ इसका एंगल हमने चेंज किया है। और यहाँ पर लीफ शेप ना लेके अगर आपको पेसली लेना है, मैं यहाँ पर एक छोटा सा ड्रॉ करके आपको दिखाती हूँ, तो वो भी आप कर सकते हो। और ये टेक्निक रहेगी सेम, बिल्कुल सेम। और आपको लगेगा मैं कितनी आसानी से इसको बना रही हूँ, क्योंकि peacock मेरा फेवरेट एलिमेंट है, मैंने उसको बहुत प्रैक्टिस किया है। एक बार आपका हाथ बैठ गया तो ये शेप आने कोई भी मुश्किल नहीं है, ट्रस्ट मी, बहुत ही आसान हो जाएगा। अब यहाँ पे हमारा peacock इस दिशा में फेस कर रहा है, उसका हेड भी, उसका जो सिर है वो भी बाहर की ओर है। अब हम उसका दूसरा वेरिएशन देखेंगे कि अब हमारी बॉडी इस दिशा में है, उसका सर, उसका सिर बाहर की ओर ही है, लेकिन अब उसका फेसिंग इस दिशा में है। अब आप चाहो तो यहाँ पे इसको यहाँ पे कंप्लीट करके आप उसका फेदर यहाँ पे नीचे भी कर सकते हो। उसका फेदर का इतना वर्सेटाइल है, उसकी पंख जो है वो बहुत ही वर्सेटाइल है। peacock इसीलिए बहुत वर्सेटाइल एलिमेंट है जिसको आप कहीं पे भी फिट कर सकते हो, क्योंकि आपने ये ड्रॉ किया, नीचे बना दिए उसके पंख तो भी वो खूबसूरत लगेगा, आपने ऊपर इस तरह से बना दिए उसके पंख तो भी वो खूबसूरत लगेगा, आपने उसको यहाँ पे ऐसे कुछ शेप दे के कर दिया तो भी खूबसूरत लगेगा। उसके जो पंख बनाना है वो आपकी क्रिएटिविटी पे निर्भर करता है। अब हमने बाहर का जो उसका हेड है, सिर है, वो देखा। अब हम अंदर की ओर देखेंगे। सिमिलर आएगा उसका बॉडी, लीफ शेप जो अब अंदर का शेप है ना, वो कई बार थोड़ा सा चैलेंजिंग मेरे लिए हो जाता है। क्यों? क्यों? वो भी मैं बता दूँ। जब हम इस तरह से ड्रॉ करते हैं ना, अगर आपने गौर दिया होगा तो जब हम बाहर का सिर वाला peacock ड्रॉ करते हैं तो हम बाहर की लाइन, ये जो बाहर की लाइन है ना, वो पहले बनाते हैं, जैसे कि ये, इसलिए उसका सिर पहले बन जाता है। जब इस तरह का peacock बनाते हैं तो उसकी अंदर की लाइन, यानी कि ये जो लाइन है वो मैं पहले बनाती हूँ। दूसरे लोग कैसे बनाते हैं मुझे नहीं मालूम, लेकिन मैं इस तरह से बनाती हूँ और इसी वजह से कई बार उसका कर्व चैलेंजिंग हो जाता है। तो उस हालात में मैं कई बार इस तरह से उसको फॉलो करती हूँ, ठीक है। फिर इसको जो चाहे वो शेप दे दो, हो गया सिंपल। अगर आपको इस तरह से नहीं आ, हो रहा है अच्छे से तो आप पहले बाहर की लाइन ड्रॉ करके जो हम फॉलो कर रहे हैं वही उसी हिसाब से आप कर सकते हो। जैसे कि अभी बैठे-बैठे मुझे आइडिया आया कि अगर मैं इस तरह से एक रेफरेंस ले लूं और फिर जो मैं सिंपल peacock अभी ड्रॉ कर रही थी उसी तरह से उसको चलाऊं तो क्या मैं कर पाऊँगी। फिर मैं बॉडी का पार्ट उसमें ऐड कर दूं, हम्म, हो जाएगा इससे भी। फिर आपको बॉडी का पार्ट उसी हिसाब से एडजस्ट करना पड़ेगा। जी हाँ, तो पहले आप उसका सर ड्रॉ कीजिए, फिर बाद में बॉडी लगाइए। तो अभी अभी बैठे बैठे एक आइडिया आया तो मैंने आपके सामने ही ट्राई किया और वो वर्क करता है। तो सेम सिचुएशन कि अभी यहाँ पे उसका सिर इस दिशा में है। अब देखो यहाँ पे भी सर इसी दिशा में है, यहाँ पे भी सर इसी दिशा में है, लेकिन यहाँ पे peacock अंदर की ओर अपनी बॉडी को देख रहा है और यहाँ पे peacock बाहर की ओर अपनी बॉडी से अपोजिट डायरेक्शन में देख रहा है। ये फ़र्क है। तो हमने यहाँ पे हर तरह के peacock के वेरिएशन देखे हैं। अब जो हमने ड्रॉ किया है, चलो मैं इस तरह का भी ड्रॉ कर ही देती हूँ, बाकी क्यों रखे। कोशिश कीजिए कि आप peacock पहले रेफरेंस लाइन से ही बनाइए ताकि कोई भी मिस्टेक हो तो आप उसको अच्छे से करेक्ट कर सकते हो।
ओके, तो ये उसका अपोजिट डायरेक्शन हुआ। अब यहाँ पे भी आप चाहो तो उसको, इसकी बॉडी को यहाँ तक ऐसे खींच सकते हो, उसमें कोई गलती नहीं है। इस तरह की बॉडी उसको दे सकते हो। और फिर उसके फेदर आप इस तरह से, या तो उसके ऊपर पूरा ऐसे गोल करना हो तो एक और यहाँ पे ड्रॉ कर दीजिए। तो एक बार फिर मैं सारे के सारे peacock यहाँ पे जितने भी एक्सप्लेन मैंने किए हैं, मैं एक दूसरे के बाजू में ड्रॉ करके मैं बता देती हूँ ताकि आपके लिए आसानी हो जाए, अगर कोई भी कंफ्यूजन बाकी रह गई है तो। तो ये रहे सारे peacock. अब इसको किस तरह से डेकोरेट करना है वो आपकी क्रिएटिविटी पे और आपकी इमेजिनेशन पे निर्भर करता है। वो आपको मैं एक peacock डेकोरेट करके यहाँ पे प्रैक्टिस के तौर पे लूँगी, जैसे मैं हमेशा हर एक क्लास के अंत में एक प्रैक्टिस आपको फुल फ्लैज करवाती हूँ, तो वो प्रैक्टिस के तौर पे हम यहाँ पे एक peacock हम देखेंगे। बाकी की आइडियाज़ आपको मेरे मटेरियल से मिल जाएगी, क्योंकि मैंने बहुत सारे उसके वेरिएशंस आप लोगों के साथ शेयर किए हैं। और फिर आपको दूसरे आर्टिस्ट की रेफरेंस डिज़ाइन से भी वो मिल जाएगा। एक बार आपको peacock ड्रॉ करने करना आ गया अच्छे से, फिर उसको किस तरह से डेकोरेट करना है वो आपके लिए बहुत ही आसान हो जाएगा, क्योंकि ये हमारा बेस है। तो आप जम के इसकी प्रैक्टिस कीजिएगा, जब तक आपका हाथ बैठ ना जाए हर एक शेप की आप प्रैक्टिस कीजिएगा। फिर उसके आ, साथ डेकोरेट उसको किस तरह से करना है वो भी आप कुछ डिज़ाइन प्रैक्टिस कर दीजिए ताकि आपके हैबिट में आ जाए और जब भी आपको इसको ड्रॉ करना हो तो बहुत ही स्पीड में और अच्छे से आप peacock की डिज़ाइन बना पाए। तो चलिए अब हम एक फुल फ्लेज इस तरह का peacock लेते हैं और उसकी प्रैक्टिस करते हैं। आ, पहले मैं प्रैक्टिस कराऊं उससे पहले एक और <laughs> इम्पोर्टेंट बात मैं भूल गई, अच्छा हुआ मुझे याद आया कि peacock सिर्फ पूरी बॉडी नहीं होती। अगर आपको बॉर्डर के ऊपर peacock ड्रॉ करना है या किसी शेप के अंदर peacock ड्रॉ करना है तो वहाँ पे हम पार्शल peacock भी ड्रॉ करते हैं। जैसे कि यहाँ पे हमने बॉर्डर पे अगर बनाया है तो इस तरह से उसकी हाफ बॉडी हमने बनाई। फिर जिस तरह से आपको उसका हेड करना है, उसका सिर, तो तो इस तरह से भी हम peacock अगर किसी बॉर्डर के ऊपर बनाते हैं या तो हम किसी शेप के अंदर बनाते हैं, जैसे कि हमने बड़ा वाला ऐसा डोम का शेप है या तो सर्कल बड़ा वाला आपने बनाया है, उसके अंदर आपको अगर peacock ड्रॉ करना है तो आप इसी टेक्निक से ड्रॉ कर सकते हो, या आपको फुल ड्रॉ करना है तो फुल भी कर सकते हो, पार्शल करना है तो पार्शल भी कर सकते हो। तो इसी तरह शेप के अंदर आपको आप peacock बना सकते हो। तो वहाँ पे उसका कई बार बॉडी पार्शल आ जाएगा, जैसे कि सर्कल में, फिर आपको अगर उसका सिर अंदर के ओर करना है तो तो इस तरह के पार्शल peacock आप बॉर्डर के ऊपर किसी भी शेप के अंदर, स्क्वायर के अंदर, लीफ शेप के अंदर, डोम शेप के अंदर, सर्कल के अंदर, किसी भी शेप के अंदर आप इस तरह से उसको बना सकते हो। तो ये एक बात मैं भूल गई आपको <laughs> पहले बताना, तो मुझे लगा कि प्रैक्टिस हम शुरू करें उससे पहले मैं आप लोगों को बता दूं। चलो देर आए दुरुस्त आए, अब हम पूरा एक full full fledge peacock practice करते हैं। तो यहाँ पे मैंने बहुत ही सिंपल सा एक peacock ड्रॉ किया है। आप सबसे पहले मैं रिक्वेस्ट करूँगी कि आप सिर्फ रेफरेंस लाइन से ही peacock को ड्रॉ कीजिए। हमने अब तक जितने फिलर एलिमेंट यहाँ पे सीखे हैं, रिवर्स एलिमेंट हमने सीखे हैं, वो सारे आप peacock के साथ प्रैक्टिस कर सकते हो। और ऐसा नहीं है कि सिर्फ लीफ शेप या तो पेस्ली शेप के ऊपर ही आप peacock बना सकते हो। अगर आपने मेरा एक बहुत पुराना वीडियो देखा होगा तो मैंने वहाँ पे सर्कल के ऊपर लीफ शेप की जगह पे मैंने सर्कल उसका बॉडी बनाया था, तो वो भी आप कर सकते हो। अब हम इसके फेदर यहाँ पे बना रहे हैं।
अब हमने इसकी फेदर इस तरह से डेकोरेट की है। यहाँ पे मैंने रिवर्स एलिमेंट के थोड़े एलिमेंट्स लिए हैं। आप चाहो तो कुछ भी यहाँ पे ले सकते हो, आप गल्फ एलिमेंट भी यहाँ पे ले सकते हो। पूरे ऐसे फेदर में आप रिवर्स एलिमेंट ले सकते हो। अब ये जो खाली जगह है उसको मैं छोटी फ्रिल से भर रही हूँ, बहुत बारीक, क्योंकि ये मोटा काम होगा तो यहाँ पे मैं बारीक उसका वेरिएशन दे रही हूँ। आप फ्रिल फ्लावर की जगह पे यहाँ पे आप स्वर्ल छोटा वाला ले सकते हो, स्ट्रेट लाइन स्मॉल चेक्स बना सकते हो, तो वो भी आप कर सकते हो। तो मैंने यहाँ पे बोल्ड डिज़ाइन ली है, इसलिए मैं यहाँ पे लाइट डिज़ाइन का वेरिएशन कर रही हूँ। अगर आप यहाँ पे बोल्ड डिज़ाइन ले रहे हो तो थोड़ी सी यहाँ पे लाइट डिज़ाइन आप दे सकते हो, तो एक कॉन्ट्रास्ट आ जाएगा डिज़ाइन में। आप देखिए यहाँ पे मैंने इसको पूरा बारीक फ्रिल से भर दिया है। मैंने कैमरे को उस वक्त बंद कर दिया था क्योंकि बहुत टाइम कंज्यूमिंग हो जाता है और मैं आपका टाइम वेस्ट करना यहाँ पे बिल्कुल नहीं चाहती थी, क्योंकि ये हम ऑलरेडी सीख चुके हैं। अब ये हो जाने के बाद पूरा हम फिनिशिंग लुक देंगे। वो आपको मैं एक step by step प्रोसेस भी इसके साथ एक्सप्लेन कर रही हूँ कि अब हम इसको मोटी वाली आउटलाइन देंगे और उससे क्या होगा कि जो उसकी एजेस है वो एकदम नीट एंड क्लीन हो जाएगी, क्योंकि जब भी हम फ्रील या वगैरह कुछ एलिमेंट बनाते हैं तो हमारे शेप की जो लाइन होती है वो थोड़ी सी मैसी हो जाती है। तो इस तरह से हम उस लाइन को बरकरार कर देते हैं, खूबसूरत दे देते हैं, तो फाइनल लुक में वो पूरा खूबसूरत लगेगा। तो इस तरह से कोन पे प्रेशर बना के आप मोटी लाइन, सेम ही कोन मैं इस्तेमाल कर रही हूँ। देखिए उसकी ब्यूटी देखिए प्रेशर कंट्रोल की, कि इसी कोन से मैंने ये बारीक काम किया है, अब उसी कोन से मैं यहाँ पे ये मोटा वाला काम भी कर रही हूँ। हमने यहाँ पे कोई भी कोन चेंज नहीं किया है।
सिर्फ ये कमाल होता है प्रेशर कंट्रोल का कि आप कोन के ऊपर प्रेशर बढ़ाते हो और मोटी लाइन आती है, अगर आप कोन के ऊपर प्रेशर कम करते हो तो बारीक लाइन आती है। लेकिन आपका जो कोन का टिप है वो थोड़ा बारीक होना चाहिए। अगर बहुत मोट-, मोटा है अगर वो कोन का टिप तो फिर उससे बारीक काम नहीं होता। तो देखिए हम ये अभी उसको पूरा भर के पूरी एक सफाई ला रहे हैं काम में, और इसी वजह से ये काम फिर सफाईदार लगेगा। ये छोटी-छोटी बातें अगर आप मिस कर जाते हो तो अच्छा ड्रॉ करने के बाद काम में एक सफाई नहीं आती। अब यहाँ पे एक और लाइन मैं ड्रॉ करूँगी। देखिए अभी उसी कोन से मैं कितनी बारीक कितनी पतली वाली लाइन बना रही हूँ। यहाँ पे भी एक फ्रिल का बॉर्डर मैं बना दूँगी। अब इसके ऊपर आप इस तरह से गल्फ की पत्तियाँ बना सकते हो, डॉट्स बना सकते हो, डॉट्स लेके कोई पैटर्न बना सकते हो, बड़े वाले लीफ बना सकते हो, किसी भी तरह से आप इसको डेकोरेट कर सकते हो। अब देखिए पहले हमने peacock का बॉडी तो बना दिया, लेकिन हमने डेकोरेट किया है उसके फेदर को। अब जाके हम उसका बॉडी, बॉडी जो है उसको डेकोरेट करेंगे। क्यों हमने ऐसा किया? क्योंकि हमें हाथ रखने के लिए जगह चाहिए। अगर हम पहले इसको डेकोरेट कर देते हैं तो ऊपर का हिस्सा करने व करते वक्त हमें हाथ रखने की जगह नहीं मिलेगी। मैं ज़्यादातर उसका जो सिर है उसको थोड़ा सा डार्क बनाती हूँ और उसका जो नेक का पार्ट है उसको भी मैं डार्क रखती हूँ, तो peacock बहुत खूबसूरत उठता है। अब उसकी आँख जिस तरह से आपको बनानी हो, उसकी पीक और फिर उसका हेड गियर। अब मैं उसके बॉडी के पार्ट में बहुत ही सिंपल डिज़ाइन करूँगी, क्योंकि मैंने आप लोगों को ऑलरेडी बहुत सारे आ, फिलर एलिमेंट बनाना भी सिखाया है, उसको इस्तेमाल किस तरह से करते हैं वो भी सिखाया है, और वो आइडियाज़ तो आपको दूसरे रेफरेंस डिज़ाइन से, वीडियो से भी आसानी से मिल सकती है। तो यहाँ पर इम्पोर्टेंट है peacock का बॉडी किस तरह से बनाना, फिर उसको किस तरह से step by step डेकोरेट करना।
अब मैं उसका अंदर का जो बॉडी है उसको डेकोरेट करने से पहले एक समांतर लाइन से लीफ बना देती हूँ। अब हमने जो ये पैरेलल लाइन बनाई थी उसको थोड़ा सा हम इस तरह से मोटा करते हैं। हमने इसीलिए ये पैरेलल लाइन को पैरेलल लाइन को बनाया था। अब हम जो peacock है उसके शेप को भी एक थिक लाइन देंगे। यहाँ तक तो थिक लाइन है, मोटी लाइन है। अब हम इसको यहाँ से मोटी लाइन देंगे। तो ये इसका एक फाइनल स्टेप हो गया peacock का। और ये हो गया आपका peacock. आपको अगर इसको साइड से इस तरह से बॉर्डर करके फिर आगे बढ़ना है तो आप इसको आगे बढ़ सकते हो। फिर आपकी ये पूरी यहाँ पे बॉर्डर बन जाएगी। तो ये आपका आर्म के ऊपर जो शुरुआत का डिज़ाइन है वो भी हो सकता है, आप उसको डिज़ाइन के बीच में भी एडजस्ट कर सकते हो और आप इसको हथेली में भी, पाम में भी एडजस्ट कर सकते हो। तो इसी के साथ हमारा आज का peacock का क्लास कंप्लीट हुआ। मैं जानती हूँ आज का वीडियो थोड़ा लंबा है, मैंने आप लोगों को पहले ही बताया था क्योंकि हमें बहुत कुछ सीखना था। हमने बहुत सारे peacock के वेरिएशंस देखे और अगर आपको peacock की design में वेरिएशन सीखने हैं तो आप मेरे मटेरियल से वो कर सकते हो। तो आप मेरे मटेरियल मेरी website से या मेरे सप्लायर से ख़रीद के वो सारे peacock अगर आपने एक बार प्रैक्टिस कर दिए तो उसके बाद कुछ और इम्प्रोवाइज़ करने के लिए बहुत ही कम मेहनत आप लोगों को लगेगी। तो हम इसी के साथ इस क्लास को कंप्लीट करते हैं और मैं आपसे विदा लेती हूँ। बहुत जल्दी मैं वापस मिलूँगी अगले वीडियो में। तब तक के लिए stay blessed, stay inspired and keep practicing. Practice is the only key to success. So thank you everyone. See you. Bye bye. See you.